देखिए, आपको ये जान के रखना है कि बीमारियाँ नाम बदलती हैं, लेकिन बेसिक सिम्टम एक ही होता है, बेसिक कंसेप्ट एक ही होता है। अब आजकल एक नई चीज़ देखने को मिल रही है और वो है ठंड के कारण लगने वाला बुखार। ये पहले भी होता था, आज ज़्यादा हो गया है। अब चक्कर क्या है कि हम सब लोग AC में सोते हैं। AC में जो सोएगा व्यक्ति, तो सोने के बाद में रात को ठंड बढ़ जाती है। सोते समय पर तो गर्मी होती है, 12 बजे के बाद में मौसम बदलता है और जब मौसम बदलता है तो मौसम बहुत ठंडा हो जाता है। लेकिन अब रात में नींद में सो गए, टाइमर लगाया नहीं है, AC चल रहा है और पंखा भी चल रहा है। अच्छा, कभी कुछ लोग शर्ट पहनते हैं या नहीं पहनते हैं बनियान, तो क्या होता है कि वो जब गर्मी लग रही होती है तो वो हम क्या करते हैं, यदि हम कोई ब्लैंकेट या क्विल्ट पहने भी होते हैं तो उसको उतार देते हैं, पैर से हटा देते हैं। अब वो रात भर बेचारा इंसान जो है वो उस हवा में और AC में पूरी तरीके से ये फ्रीज्ड हो जाता है। सुबह उठता है, इसका गला चोक, नाक बंद, हाथ पैरों में सब में जकड़न हो रही है, पूरा शरीर, बैक, सर्वाइकल सब टूट रहा है। ऐसे हाल में अब आप वो क्या करेगा? एलोपैथी के हिसाब से तो हर चीज़ में एक ही चीज़ है, वो क्या है भाई, पेन किलर ले लो या पैरासीटामोल ले लो। अच्छा, उसे गरम गरम सा लगता है पूरा शरीर। वो कहता है यार मुझे सुबह बुखार आ गया है, और वो कहता है मैं आज काम पे नहीं जाऊंगा क्योंकि मेरी बॉडी में तो बहुत दर्द हो रहा है। एक्चुअल में इसको हमारे यहाँ नाम दिया गया है शीतज्वर। शीतज्वर को कैसे ठीक करोगे आप? देखिए, उन्होंने बहुत सिंपल चीज़ें ली हैं। एक तो जीरा लिया है, जीरा जो आपके किचन में मिलता है। दूसरा लहसुन। अब लहसुन लोग खाते हैं ऐसे जैसे सब्जी। अब तुम उसे रोज खाओगे, जो चीज़ दवाई है, तो उसका फिर दवाई वाला असर ख़त्म हो जाएगा। दवा का असर यदि आप चाहते हैं लहसुन से, गार्लिक से, तो उसको आपको सिर्फ एज ए मेडिसिन ही यूज़ करना चाहिए, रोज़ भोजन में उसका इस्तेमाल न करें। लेकिन अब वो चूँकि नॉनवेज का चक्कर है ना, नॉनवेज की जो स्मेल होती है उसको छुपाने के लिए एक तीखी और तीखी स्मेल डालनी पड़ती है, इसलिए वो लहसुन और प्याज का चक्कर चला हुआ है। फिर वो माइंड की प्रोग्रामिंग हो गई लोगों की, तो वो छोड़ ही नहीं पा रहे हैं। लेकिन यदि आप लहसुन इतनी बढ़िया दवाई है उसका यूज़ करना चाहते हैं तो फिर आप उसको थोड़ा कम लें, ये प्रयत्न करें कि केवल दवाई के रूप में लें। और जीरा तो आप ले सकते हैं, पर जीरा और लहसुन, जीरा का भी इस्तेमाल लोग ऐसे करते हैं जैसे वो कोई गर्म मसाला है। नहीं, जीरा बहुत बड़ी दवाई है। तो जीरा और लहसुन ये बड़े गर्म होते हैं। और व्योश, व्योश का मतलब होता है तीन चीज़ों को मिला करके नाम दिया गया है व्योश।
एक तो है काली मिर्च, एक लंबी वाली काली मिर्च, उसको बोलते हैं पिपरी, और तीसरा है सोंठ। ये सोंठ मतलब सूखी हुई जो अदरक है, अदरक मतलब आर्द्रक जो गीली है, सूख जाते वो अदरक तो उसको बोलते हैं सोंठ, वो दवाई है। तो पिपरी, काली मिर्च और सोंठ को equal one is to one, one is to one में आप मिला करके रख लीजिए, उसको बोलते हैं व्योश। और चौथी चीज है पाठा। ये पाठा जो है वो सड़क के किनारे, ये जो मतलब बिल्कुल जो झाड़ियां होती हैं ना, उसमें पाई जाने वाली एक अमृत रूपी एक जड़ी बूटी है, एक हर्ब है। पाठा आपको उगाई नहीं जा सकती, ये अपने आप उगती है। आप हाईवे पे जाओगे तो आपको पाठा, ये अर्क अकौआ का पत्ता और ये आपको मुस्ता, ये सब मिलती हैं। पाठा अपने आप में जितने भी शरीर के अंदर जो पित्त है इसको ठीक करने की अमृत दवा है, रामबाण। मिल जाएगी, न मिले तो आप यदि पंसारी की दुकान होती है ना जो आपके यहाँ, वहाँ जाके आप पूछ लीजिए, पाठा ले लीजिए। तो पाठा भी आप 100 ग्राम, तो ये 100-100 ग्राम आप रख लीजिए अपने पास में। अब क्या करिए, आप लहसुन को पीसा, जीरा डाला और पाठा मिलाया, उसमें के पत्ते लिए डाल दिए, 10 पाठा के पत्ते आराम से मिल जाते हैं, और एक चम्मच मतलब 5 ग्राम करीब करीब सौंठ, पिपरी और काली मिर्च का पाउडर 5 ग्राम। कुछ लोग बोलेंगे बहुत हो गया, तो आप 2 ग्राम तो ले ही लो कम से कम। मेरे हिसाब से 5 ग्राम लेंगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इन सबको मिला करके पिष्टी बना दीजिए, इनका पेस्ट बना दीजिए। देखिए ये पेस्ट शब्द जो है वो पिष्टी से बना है, और इसको उष्ण वारिणा गर्म पानी में डाल दीजिए, और जब पिए तो उसमें थोड़ा सा एक चम्मच गुड़ मिला करके पीजिए। एक तो ये टेस्ट बड़ा अच्छा आता है, मिर्चीला, कड़वा और मीठा। और ये पीते ही शरीर के अंदर वो जो जितनी भी जकड़न हुई, शरीर में जो कफ जो गाढ़ा हो गया वो सब मेल्ट हो जाता है, पित्त कम हो जाता है, वायु ठीक हो जाती है और व्यक्ति अपने काम पे लग सकता है। बच्चे बेचारे आजकल सब AC में सो रहे हैं, अब आदत पड़ गई है, और या पूरा पंखा चला के सोते हैं, वो भी बुरी आदत पड़ी हुई है। तो उस हालत में ये करना बहुत ज़रूरी है। आजकल बच्चे लोग इतना तेज़ पंखा चलाते हैं, 5 नंबर पे पंखा चला के सोते हैं, तो सारा कफ जो है वो साइनसेस में भर जाता है, सर में दर्द है, बॉडी में जकड़न हो रही है, और ये सब चीज़ें एक छोटी सी दवाई से ठीक हो जाती है।